SS Lifeline Vlogs में आपका स्वागत है। आज हम til ke Laddu बनाने की Recipe आपके साथ साझा करेंगे। तो सबसे पहले हमने तिलों को अच्छे से भून लिया है। तिल भूनने के बाद हम मूंगफली को भून लेंगे। मूंगफली अच्छे से सिक जाने के बाद हम मूंगफली के छिलके उतार रहे हैं। ये छिलके उतर चुके हैं और मूंगफली फ्रेश हो गई। फ्रेश मूंगफली को हम मिक्सअप जार में डालकर थोड़ा बारीक कर लेते हैं ताकि ये मूंगफली जो है वो तिल के चूर्ण में अच्छे से मिल जाए। अब हम बारीक की हुई मूंगफली को तिलों में मिलाएंगे। ये देखो, ये पिसे हुए तिल है और इसमें हम मूंगफली के चूर्ण को भी मिला देते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डालेंगे ताकि स्वाद अच्छा आए और नारियल भी बारीक किए हुए इसमें मिला देंगे। नारियल को मिलाने के बाद अब हम इनका एक अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सब मिक्स हो जाए, इलायची पाउडर, नारियल, मूंगफली। और अब हम गुड़ की चाशनी बनाएंगे, इसलिए हम गुड़ को थोड़ा छोटा कर लेते ताकि जल्दी से गर्म हो जाए। और अब गुड़ की चाशनी बनाने के लिए थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे और इनको हल्के से गर्म करते जाएं। इसमें हम थोड़ा सा घी डाल रहे हैं ताकि लड्डू सॉफ्ट बने और घी से एक लड्डू में चमक भी आती है। चाशनी को हम काफ़ी देर तक बनाएंगे और चाशनी अच्छे से बन गई है। इसके लिए हम देखेंगे कि उसकी एक चाशनी का एक तार बन रहा है कि नहीं। अब हम चाशनी बनके तैयार हो गई तो अब हम मिक्स किए हुए इन तिलों को चाशनी में डालेंगे। चाशनी में डालने के बाद इनको हम अच्छे से हिलाएंगे ताकि एक जगह मिठास ना रहे, वो गुड़ की मिठास है वो सारे तिलों में फैले। और अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इनके लड्डू बनाते हैं। तो ये देखिए बन चुके हैं तिल, मूंगफली और नारियल के मिक्स लड्डू। बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं खाने में। आप एक बार ज़रूर बनाइए इस तरीके से।